Hey guys, welcome back to the Leetcode series. This is Manish Harit. आज हम करने वाले हैं Leetcode problem नंबर 15 और हमारा क्वेश्चन है 3 Sum 2 Sum हम क्वेश्चन पहले देख चुके हैं, अगर आपको नहीं पता है तो वो चेकआउट कर सकते हो। तो 3 Sum क्वेश्चन अपने को क्या बोलता है, यहाँ पे हमें एक एरे दिया गया है और हमें उसके ट्रिपलेट्स फाइंड करने हैं, ठीक है। हमें वो तीन इंटीजर्स फाइंड करने हैं जिनका अगर हम सम निकालें तो सम जो है अपने को जीरो मिले। और उसके साथ में हमें कंडीशन दे रखी है, हमें मेक श्योर करना है जो अपने तीनों इंटीजर्स हों वो यूनिक हों, लाइक सिमिलर ना हो, एक जैसे ना हो, ये हमें मेक श्योर करना है। ये एक अपने को कंडीशन दी गई है, ठीक है। और एक और चीज़ इसमें दी गई है कि नोटिस करने के लिए that solution set must not contain duplicate triplets, ठीक है। तो मल्टीपल जो है वो डुप्लीकेट नहीं होने चाहिए, अपने पास Solution एक ही तरीके का एक Solution होना चाहिए। जितने भी Solution हो जो कि अपने को जीरो रिटर्न करके दें, जो उनका सम है, तो वो अपने को करना है। तो एक बार जल्दी से क्वेश्चन को समझ लेते हैं और फिर अपने Leetcode की ओर मूव करते हैं। तो problem को अच्छे से समझने के लिए मैं क्या करता हूँ, मेरे पास एक एरे है यहाँ पे, इसकी हेल्प से हम समझने की कोशिश करते हैं, जो कि अपना एग्जाम्पल है। मान लो हमें इसके अंदर ट्रिपलेट फाइंड करने हैं। ट्रिपलेट मतलब क्या, इसके कोई भी तीन वैल्यू उठा लो, एक बार उनको सम करके देखते हैं। ये वाले ले लो माइनस वन, और ये वन ले लो, और ये जीरो ले लो, तीनों को ऐड करेंगे क्या बनता है, जीरो सम अपने को मिलेगा। तो इसको एक एग्जांपल के थ्रू समझ लेते हैं। सबसे पहले देखते हैं इसका आंसर क्या आएगा। ये मैंने इसका आंसर लिख दिया यहाँ पे, इसका आंसर होगा minus one minus one two, इनको ऐड करेंगे जीरो, और एक आंसर होगा इसका minus one minus one zero, जो कि हमने अभी अभी देखा है, ठीक है। तो इसके अंदर दो ट्रिपलेट्स हैं। अब इसका लॉजिक कैसे बिल्ड करेंगे वो समझते हैं। इसके लिए हम जो है अपना Two Pointer अप्रोच को फॉलो करेंगे। सेम लाइक कोई टफ नहीं है, ये वाला क्वेश्चन हम पहले भी देख चुके हैं इससे रिलेटेड एक। तो Two Pointer अप्रोच में क्या होता है, हम दो पॉइंटर लेंगे और उनको सेट करेंगे। तो मान लो कि सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको शॉर्ट कर लेंगे ताकि अपने लिए काम आसान हो जाए, ठीक है। पहले शॉर्टिंग करेंगे। अब शॉर्टिंग करने के बाद में मैं क्या बोलता हूँ कि भाई एक पॉइंटर बना दो मेरा स्टार्टिंग में। तो मैंने एक स्टार्टिंग में अपना पॉइंटर बना दिया फोर पे। अब एक और पॉइंटर बना लेते हैं लास्ट में टू पे, ठीक है। ये हो गया अपना Two Pointer, लेकिन एक्चुअल में हमें तीन नंबर चाहिए ना, तो एक और पॉइंटर बना लेते हैं हम। अब हम जो थर्ड वाला पॉइंटर है इसको मूव कराएंगे। देखो दो डिजिट अपने पास आ गए, माइनस फोर टू, दोनों को सम कराएंगे कितना मिलेगा, माइनस टू। अब अगला जो पॉइंटर है ना अपना ग्रीन एरो वाला, आप ये देख पा रहे हो, इसको हम मूव कराते हैं आगे, माइनस वन पे लेके जाते हैं। अब भी हमें कुछ नहीं मिलेगा। ऐसे हम तीन डिजिट को कंपेयर करेंगे, उसको और आगे मूव करेंगे, फिर भी कुछ नहीं मिल रहा अपने को। हम देख पा रहे हैं यहाँ पे माइनस फाइव और टू जीरो नहीं है, और आगे लेके जाते हैं, देखते हैं यहाँ पे क्या आ रहा है, यहाँ पे अपने पास वन आ रहा है, ठीक है। और आगे लेके जाते हैं। जैसे ही ये पॉइंटर अपने सेकंड वाले को लास्ट में हिट करेगा, तब हम क्या करेंगे, जो ये पॉइंटर अपना पहले वाला है ना माइनस फोर वाला, इसको आगे की ओर मूव कर देंगे। हम ये भी चेक कर सकते हैं कि अभी जो लास्ट वाला है टू और वन, अगर ये सेम पोजीशन पे है इसको भी मूव कर दो भाई, हम ये चेक कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमारा कुछ लॉजिक काम करेगा, लेकिन इसके लिए हमें पहले शॉर्ट करना पड़ेगा एरे को, तो एक वो चीज़ है। तो चलते हैं अपने Leetcode पे और देखते हैं क्वेश्चन कैसे होता है। तो देखो ये हमारी problem, मैं क्या बोलता हूँ, इसे Leetcode पे करने से पहले है ना, हम इसको एक बार इंटेलिजे पे कर लेते हैं ताकि अपने को समझने में आसानी हो जाए।
यहाँ पे मैंने सेम जो problem डिस्कस करी है वही लिख ली है मैंने अभी एक बार अपने स्टैटिक मेथड में, और ये है अपने का लिस्ट ऑफ लिस्ट इंटीजर अपने को रिटर्न करना है, जो कि सेम अपने को जो problem में दे रखा है मैंने वही उठाया है। और इसके ऊपर अब हम अपने ऑपरेशन लगाते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला ऑपरेशन अपना क्या है, तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले मैं एक लिस्ट बना लेता हूँ जो कि हमें प्रिंट करानी है। मैं बना लेता हूँ list of list of integer, क्योंकि यही जो है हमें आउटपुट में रिटर्न कराना है, तो इसे हम रिजल्ट बोल लेते हैं, हम इसे रिजल्ट बोल लेते हैं और इसको मैं डिक्लेयर कर देता हूँ एरे लिस्ट, ठीक है। ये मेरा हो गया। अब हमें sorting करानी है, याद है ना, तो मैं जल्दी से एरेज डॉट शॉर्ट यूज कर लेता हूँ। sorting किसकी करानी है, नम्स की, क्योंकि वही तो अपनी एरे है। अब देखो यहाँ पे अपनी sorting डन हो चुकी है, sorting डन होगी। अब हम अगले स्टेप पे आ गए हैं। अब आगे हमें क्या करना है, हम एक फॉर लूप लिख लेते हैं, ठीक है, हम एक फॉर लूप लिख लेते हैं और फॉर लूप अपना कहाँ तक जाएगा, अपना int i is equals to zero से स्टार्ट होगा और ये अपना जाएगा nums dot nums dot length, ठीक है, nums dot length minus two. Minus two मैं क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि मेरे को दो पॉइंटर और चाहिए, उनको कंपनसेट कराना है, आगे भी देख सकते हैं ना, इसलिए ऐसा करा। अब चलते हैं आगे फॉर लूप के अंदर। अब देखो हम अपने जो एक पॉइंटर तो अपना आई हो गया, उसके अलावा दो पॉइंटर और चाहिए ना, वो बना लेते हैं जल्दी से, लाइक हर एक के साथ में चेंज होना चाहिए ना। पहला पॉइंटर है भाई अपना जे है, जे क्या है आई प्लस वन, ये सेकंड पॉइंटर जिसकी हमने बात करी थी। अब लास्ट वाला भी चाहिए अपने को, के और बना लेते हैं। के क्या होगा, जो अपना nums dot length minus one, ये अपने को लास्ट वाला पॉइंटर दे देगा। इन तीन पॉइंटर्स का हमने अभी पीपीटी में डिस्कस करा, आप एक बार चेक कर सकते हो दोबारा अगर वो क्लियर नहीं है तो, ठीक है। अब इसके बाद हम अपनी वाइल कंडीशन लिखते हैं, लाइक कब कब हमें अपडेट कराना है और कब कब नहीं कराना है। तो मैं क्या बोलता हूँ, हम वाइल कंडीशन लिखेंगे और क्या करेंगे, जब जब अपना जे छोटा होगा के से, ठीक है, अगर अपना जे छोटा होगा के से तो हम इसके ऊपर कुछ ऑपरेशन लगाएंगे। ऑपरेशन क्या लगाएंगे, सबसे पहले तो भाई हम क्या करेंगे, हम अपना सम निकाल के देखेंगे। तो मैं एक और वेरिएबल बना लेता हूँ यहाँ पे इंट सम के नाम से, और सम में क्या करेंगे, हम इन हमारे पास जो वेरिएबल्स है ना तीन, तीनों को ऐड करा देंगे। कैसे, nums of i plus nums of j, j और plus nums of k, nums of k। तो इस तरीके से हमें तीनों का सम मिल जाएगा। अब सम मिल गया है, अब हम चेक करेंगे इस सम के ऊपर कि भाई क्या मेरा सम जीरो है कि नहीं है। लाइक यही चेक करना है ना अपने को, अल्टीमेटली अपना आंसर क्या होना चाहिए, यही होगा। तो sum is equal to is equal to zero. अब देखो क्या करते हैं, अगर अपना जो सम है वो जीरो है तो हम अपडेट करा देंगे। क्या अपडेट करा देंगे, जो अपना रिजल्ट है हम अपने रिजल्ट को अपडेट करा देंगे, ठीक है। रिजल्ट कहाँ पे हमने देखो ऊपर डिक्लेयर कर रखा है ना, तो मैं क्या करता हूँ रिजल्ट डॉट रिटर्न नहीं चाहिए हमें, रिजल्ट चाहिए, रिजल्ट डॉट ऐड। अब रिजल्ट के अंदर हम ऐड करा देंगे लिस्ट। ऐड कैसे कराएंगे, देखो arrays dot list as list, as list में कर देता हूँ। और यहाँ पे सबसे पहला अपना वेरिएबल कौन सा है, सबसे पहला अपना है नम्स ऑफ आई, और उसके बाद में अगला कौन सा है nums of J, J second variable, और अपना लास्ट वाला क्या है nums of, nums of K, ठीक है। तो इस तरीके से हम इसको अपडेट करा देंगे। अब अपडेट कराने के बाद में हमें क्या करना है, हमें अपने एक पॉइंटर को जो है आगे मूव करना है, ठीक है। तो हम अपने पॉइंटर को आगे मूव करेंगे, लेकिन मतलब यहाँ पे देखो हमें दोनों को मूव करना है, पर अभी हम थोड़ी और कंडीशन देख लेते हैं, कुछ साइड केसेस भी होंगे ना अपने पास, वो देख लेते हैं। अब मैं क्या बोलता हूँ, अगर जो जे है वो छोटा है के से, ऐसा हो जे छोटा हो के से, या फिर जो अपना नम है लास्ट वाले वेरिएबल के, के इंडेक्स पे, अगर लास्ट वाले पे वो इक्वल है के माइनस वन, हमने बात किया था ना अगर दोनों सेम हो तो भी तो मूव करना है, वरना कोई फायदा नहीं है रखने का। लाइक के और के माइनस पे सेम है तो हम बिना मतलब के इटरेशन क्यों कराएंगे। अगर ऐसा है तो हम क्या करेंगे, हम सिंपली जो अपना जे है उसको इंक्रीमेंट करा देंगे, ठीक है, क्योंकि सिमिलर है तो कोई पॉइंट नहीं है ना सेम रखने का। ये एक पहला केस है। अब अगला केस क्या हो सकता है, अगला केस क्या हो सकता है, जो हमने के के साथ किया ना वो सेम हमें जे के साथ भी करना पड़ेगा। एक सेकेंड, यहाँ पे देखो जे नहीं, हम जे को क्यों टच कर रहे हैं यहाँ पे, हमारा तो के इक्वल है ना, तो हम यहाँ पे के को कराएंगे, के को हम माइनस माइनस करा देंगे यहाँ पे, minus minus, okay minus minus, हाँ ये ठीक है अभी। और ये जो वाइल वाली कंडीशन है ना, हम एक और वाइल वाली कंडीशन लिखेंगे सेम, किसके लिए, पहले हम जे को चेक करेंगे, ठीक है, जे जो अपना छोटा होना चाहिए के से, और दूसरी कंडीशन क्या होगी, अब हम जे के लिए चेक कर रहे हैं, ऊपर हमने के के लिए चेक किया ना, सेम जे के लिए चेक करेंगे। अगर अपना जे छोटा है किससे, अगले इंडेक्स से, जे प्लस वन, इससे हम क्या होगा ना, हम अपना थोड़ा टाइम सेव कर सकते हैं, सिर्फ इसका इतना ही फायदा है और आ, कोई फायदा नहीं है इस चीज़ का। इक्वल्स टू इक्वल्स टू, अगर ये वाली कंडीशन है तो भाई मैं क्या बोलता हूँ, मेरा जो जे है उसको इंक्रीमेंट करा दो, ठीक है। हमने जे को इंक्रीमेंट करा दिया, हमने के को इंक्रीमेंट करा दिया, अगर ये कंडीशन है तो, और अगर नहीं है, नहीं है होने से क्या मतलब है, एक बार मैं इनको बंद कर देता हूँ वाइल लूप कंडीशंस को ताकि अच्छे से समझ आए। लाइक हमने नॉर्मली अपडेट कराया, उसके बाद हमने इक्वल वाली कंडीशन चेक कर ली, अगर है तो ठीक है, और अगर नहीं है, जनरल कंडीशन है, तो मैं क्या बोलूँगा, जे को इंक्रीमेंट कराओ और जो के है उसको डिक्रीमेंट कराओ। अरे डिक्रीमेंट कराओ भाई, गलत मत करो, हाँ के को डिक्रीमेंट कराओ, सिर्फ इतना सा काम है। समझ आया लाइक कैसे हम अपडेट करा रहे हैं, कैसे और आगे मूव करेंगे। आई के ऊपर हमने अभी तक कोई ऑपरेशन नहीं लगाया, हमने सिर्फ दो पॉइंटर्स को मूव करा, याद रखना, ठीक है।
अब मैं एक बार इस इफ वाली कंडीशन को बंद कर देता हूँ ताकि चीज़ें थोड़ी आसान हो जाए, हम सिर्फ इसलिए कर रहे हैं। अब उसके बाद में हम अपनी एल्स कंडीशन लिखेंगे कि एल्स वाली कौन सी, जब वो जीरो के इक्वल नहीं है तब, लाइक जो अपना सम है वो जीरो के इक्वल नहीं है तब हम क्या करेंगे, तब हम चेक करेंगे क्या हमारा सम छोटा है जीरो से, लाइक छोटा और बड़ा दोनों हो सकता है ना, हमें दोनों सिनेरियोज चाहिए। अगर छोटा है तो जो अपना पहला वाला पॉइंटर है उसको मूव कर दो। ऐसा हम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि देखो हम ऊपर शॉर्टिंग करा चुके हैं, हमें पता है शुरू में छोटे हैं इसलिए हम ऐसा कर रहे हैं। और अगर ऐसा नहीं है, यानी कि अगर जो अपना सम है वो बड़ा है जीरो से, उस वाले केस में हम क्या करेंगे, हम के को डिक्रीमेंट करा देंगे, डिक्रीमेंट करा देंगे, ठीक है। इस तरीके से अपनी चीज़ें काम करेंगे। और इस पूरे ये जो पूरा हमने प्रोसेस करा है, ये सारा काम अपना हो रहा है आई प्लस प्लस के साथ में, पूरे फॉर लूप के अंदर में। तो इसके बाद में बाहर आके मैं क्या करता हूँ, मैं जल्दी से रिटर्न करा देता हूँ। और रिटर्न क्या कराएंगे हम अपना रिजल्ट। मुझे नहीं लगता कि इतने में कोई दिक्कत होनी चाहिए, ठीक है ना। तो एक बार मैं इसको रन करके देख लेता हूँ, ओपन करके एक बार इसको रन करके देखते हैं हमारा कोड कैसा दिखता है, क्या ये चल रहा है। डीबग मोड में इसको रन करेंगे ताकि हम समझ पाएँ चीज़ों को, क्या हो रहा है। डीबग में एक बार मैं इसको चालू कर लेता हूँ, ठीक है। तो अपना स्टार्ट हो चुका है, हम फॉर लूप के अंदर आ चुके हैं। देखो हम पहले ही sorting कर चुके हैं, मैंने जो डीबग लगाया फॉर लूप के अंदर लगाया, sorting अपनी परफॉर्म हो चुकी है। अपने को अभी जे और के की वैल्यू मिलेगी, ये अपने पास वैल्यू आ गई है वन, फाइव और जीरो, ठीक है। अब हम ऑपरे हम चेक करेंगे पहले भाई सम क्या है, मेरे को पहले तो ये बता दो। इस टाइम पे अपना सम है माइनस थ्री, यानी कि if condition तो फेल होगी सीधी सीधी, तो वो अपना जाएगा एल्स if, वो चेक करेगा जीरो से छोटा है कि बड़ा, माइनस थ्री है, हाँ जीरो से छोटा है तो जे को इंक्रीमेंट कराओ। अब जे हो गया टू, ठीक है। अब फिर से अपना वो चेक करेगा, लाइक अभी सम क्या है, अभी अपना सम सेम माइनस टू, तो अभी वो फिर से जो है जे को करा देगा, क्योंकि अपनी वैल्यू जीरो थी ना, इसलिए ऐसा हुआ। अब हम फिर से चेक कर रहे हैं, लाइक इस बार जो है अपना सम कितना, अभी सम है माइनस टू, अभी भी कोई फायदा नहीं है, फिर से इंक्रीमेंट कराओ। तो इस तरीके से चल रहा है। I hope आपको समझ आ रहा होगा। इस बार अपना सम कितना आया है, माइनस वन। कैसे आया, आप एक वैल्यू देख सकते हो, यहाँ पे जे है फोर और आई है जीरो, के है फाइव। तो चलो हो गया। अब इसके बाद हम क्या करते हैं, अब जो अपनी जे वाली कंडीशन है वही नहीं है, अब जे जो है वो के के इक्वल आ चुका है। तो हमने बात की थी ना सेम, लाइक अब फॉर लूप पे अगली इटरेशन होगी अपनी। अभी सेम अपने पास नई वैल्यूज आई हैं, अभी देखते हैं सम कितना रहा। अब फर्स्ट टाइम अपने को सम जीरो मिला है, सम जीरो मिलने पे क्या होगा, हम इसको ऐड करा देंगे। अब आगे हम चेक कराएंगे कि भाई अपनी वाइल कंडीशन क्या हो रहा है। वाइल कंडीशन में नम ऑफ के पे देखो टू है और माइनस वाली पे वन है, यानी कि ये कंडीशन फेल हो जाएगी अपनी, फेल होगी, हम आगे बढ़ जाएंगे। सेम यहाँ पे जे और जे प्लस वन पे क्या है, देखो जे टू है ना, जीरो वन टू, तो टू और ये ये भी फेल हो जाएगी I think, हाँ हाँ ये भी फेल हो गई है। तो इस तरीके से अपना लूप चलेगा। मैं इसको रन कर लेता हूँ, लाइक कोड तो अपना ठीक ठाक चल रहा है। अब हमें देखना है कि क्या ये टाइम कॉम्प्लेक्सिटी वाले पोर्शन को कवर कर पाता है।
तो जल्दी से मैं अपने इसको कॉपी कर लेता हूँ और हम चलते हैं अपने Leetcode पे और यहाँ पे मैं इसे पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। और एक बार इसको मैं रन करा के देखता हूँ कि क्या आता है अपने पास। ओके, इन्होंने चेंज कर दिया है अपना यूआई स्पीड अप, तो यहाँ पे कुछ मिस्टेक है। तो यहाँ पे ये ना जो डुप्लीकेट है उसको भी रिटर्न कर रहा है। एक बार फिर से अपने इस पे चल के देखते हैं कि ऐसा क्यों, ठीक है। तो हमने क्या किया ना, जो सेम वाली कंडीशन है जहाँ पे डुप्लीकेट आंसर आएगा वो वाली कंडीशन हमने हैंडल ही नहीं की है। तो वो वाली कंडीशन हम कहाँ पे हैंडल कर सकते हैं, आई थिंक ये वेरिएबल्स बनाने से पहले कर सकते हैं ना हम, यहाँ यहीं पे हम चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या कंडीशन लिखेंगे, मैं एक इफ कंडीशन लिख देता हूँ। और मैं क्या बोलता हूँ, अगर जो मेरा आई है वो ज़ीरो से बड़ा है, जब ज़ीरो से बड़ा होगा तब बात कर रहा हूँ मैं, और हम नम्स को चेक करा लेंगे आईथ इंडेक्स के लिए। लाइक हमने जे के लिए चेक कराया, के के लिए चेक करा, लेकिन आई के लिए हम भूल गए और आपको भी याद नहीं रहा, and it's not good thing. So चलो कोई नहीं, अभी देख लेते हैं आई माइनस वन, और आई थिंक इससे अपना काम बन जाना चाहिए। और यहाँ पे हम क्या कर देंगे, सिंपली कंटिन्यू कर देंगे। तो ओके, कंटिन्यू कर देंगे। तो I think this logic should work. Okay ठीक है, तो चलो एक बार इस वाले को मैं कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करके रखते हैं इसको हम अपने फॉर लूप में और यहाँ पे रखते हैं, रन करके देखते हैं अभी क्या आ रहा है। तो अपना एक्सेप्टेड हो गया है यहाँ पे। अब जल्दी से सबमिट करके देखते हैं कि भाई टाइम कॉम्प्लेक्सिटी के हिसाब से क्या सबमिट हो पा रहा है कि नहीं हो पा रहा है। तब तक आप चैनल को लाइक कर सकते हो और वीडियो को शेयर कर सकते हो। तो अपना यहाँ पे एक्सेप्टेड हो गया है। Okay, so that's all for this video. Thank you very much. This is Manish Harit.